हेलो, नमस्कार, वन्नकम, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही channel magnet brains IIT JEE and NEET में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का अपना पहला चैप्टर, जिसको हम किल करेंगे शॉट लेकर। अच्छा, क्या करेंगे? पट, पट से, पट से बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, पट से हेड शॉट देंगे। और क्या करेंगे भाई, पूरा का पूरा चैप्टर खत्म करेंगे। बट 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 इस बार हमारी स्ट्रैटेजी थोड़ी सी अलग होगी। इस बार हम करेंगे सिर्फ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि कंसेप्ट्स की रिवीजन की जरूरत आपको उतनी पड़ नहीं रही, क्योंकि आप पहले से ही सब कुछ पढ़े बैठे हुए हैं। आप बस चाहते हैं कि कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपके सामने हो जाए, ऐसे क्वेश्चंस जो क्वेश्चंस अपने अंदर कुछ कंसेप्ट्स को ऑलरेडी समाये हुए हैं, है ना। अगर उस क्वेश्चन को आप करेंगे तो कंसेप्ट, क्वेश्चंस के साथ साथ कंसेप्ट्स का भी रिवीजन आपका होता जाएगा, ठीक है ना। तो ये बात सही है, ठीक है, आपका भी सोचना सही है, हमारा सोचना भी सही है। तो चलिए कंधे से कंधा मिलाकर स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं Electric Charges and Fields को, ठीक है ना, और करेंगे इनके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। हमेशा की तरह जो मैं बोलता हूं वो बात आज भी बोलूंगा कि अपने नोट्स, अपनी फॉर्मूला कॉपी, अपना दिमाग, पानी की बॉटल, पेन, पेपर लेकर बैठे और बस क्या करते रहें, क्वेश्चंस देखते रहें। अगर आपको बनते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं बनते हैं तो वीडियो को पॉज करिए और क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करिए। उसके बाद जब आपका वीडियो, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाए तो आप वीडियो को वापस चलाकर देख लीजिए कि आपका आंसर वही आ रहा है जो मेरा आ रहा है, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन क्या है? <clears throat> लो, पहला ही क्वेश्चन neet 2016 का है कि electric dipole is placed at an angle of 30 degree with the electric field intensity of this. It experiences a torque equal to चार, ओके, चार नैनोमीटर, चार अपना newton metre. The charge on the dipole if the dipole length is 2 centimetre, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर डायपोल की लेंथ 2 सेंटीमीटर दी हुई है, टॉर्क न्यूटन मीटर में दिया हुआ है। हम्म, फिर क्या करना पड़ेगा? कुछ ना कुछ कन्वर्जन करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा? अरे भाई ये जूल में दिया हुआ है, ये सेंटीमीटर में दिया, दिया हुआ है, यूनिट अलग अलग हो गई है, तो यूनिट आपको चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है। सबसे पहले तो पहली बात तो ये जो तू टिकटॉक टिकटॉक चलती है, नहीं नहीं, पहली बात ये कि हमारे पास टॉर्क का फॉर्मूला क्या है, हमारे पास टॉर्क का फॉर्मूला क्या है, पी ई साइन थीटा। क्या यही फॉर्मूला है? हाँ सर यही फॉर्मूला है, P E sine theta. Okay, ये क्या है? This is dipole, dipole moment. तो पी डायपोल मोमेंट आप कैसे निकालते हो? क्यू इंटू एल से। अरे हाँ ना, चार्ज इंटू जो चार्ज के बीच की डिस्टेंस है। ओके सर, यहां पर आपको बोला गया है electric dipole is placed at an angle of 30 degree, ठीक है, एंगल आपको दे दिया गया है, थीटा आपको 30 डिग्री दे दिया गया है, है ना। इंटेंसिटी, electric field इंटेंसिटी भी आपको दे दी गई है, कितनी, two into ten to the power five की, two into ten to the power five newton per coulomb की दे दी गई है। अच्छा, टॉर्क भी आपको दे दिया गया है, वेरी गुड। टॉर्क आपको दे दिया गया है कितना, 4 newton metre. Charge on the dipole if the dipole length is 2 centimetre. अब आपको एल दिया हुआ है कितना, 2 सेंटीमीटर, तो यार सेंटीमीटर को मैं चेंज करता हूँ, two into ten to power minus two metre बोल देता हूँ। क्या आपको इस बात से कोई दिक्कत है? नहीं सर, कोई भी दिक्कत नहीं है। आइए, <clears throat> तो मुझे टॉर्क दे दिया गया है, ये दे दिया है और मुझे साइन थीटा दे दिया है, electric field इंटेंसिटी भी दे दी है, टॉर्क भी दे दिया है, साइन थीटा भी दे दिया है। डायपोल मैं निकाल सकता हूं Q इंटू एल करके, बट मेरे पास Q नहीं है, L है, ठीक है ना। लेकिन आपके पास टॉर्क है तो आप इससे क्या निकाल सकते हो, चार्ज निकाल सकते हो। तो वही आपसे पूछ रहा है कि चार्ज की वैल्यू बता दो क्या होगी। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। टाउ है four newton metre, four newton metre, unit नहीं लिखता, सीधे चार लिख देता हूँ value. Four is equals to P की वैल्यू कितनी है, Q इंटू एल की वैल्यू है two into ten to the power minus two metre into E की वैल्यू दी गई है two into ten to the power five और साइन थीटा दिया है आपको थर्टी डिग्री, तो ये कितना हो जाएगा sine thirty is one by two, ठीक है ना। तो ये टू से ये टू कट गया, ten to the power minus two है, टेन टू पावर फाइव है, टेन टू पावर थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो four is equals to Q into two into ten to the power three, ये ten to power minus two है, टेन टू पावर फाइव है, कितना हो जाएगा <coughs> टेन टू the power three हो जाएगा, बचा क्या टू, नहीं टू तो मैंने लिख दिया है पहले ही, टू तो मैंने पहले ही लिख दिया है, ये देखिए ना टू एक ये हो गया two, ten to power three हो गया और ये क्या हो गया क्यू हो गया। चलिए वेरी गुड, यहां से आप क्यू की वैल्यू निकाल सकते हैं, Q is equal to, Q is equals to four upon four upon two into ten to the power three, ठीक है ना, दो दूनी चार, तो two upon ten to the power three आ गया आपका क्या charge, two into ten to the power minus three coulomb, ठीक है ना। तो यहां पर हम देख सकते हैं टू माइक्रो कूलॉम आपको दिया हुआ है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका टू माइक्रो कूलॉम। अच्छा मैं इधर रहता हूं तो मुझे उधर की चीज़ चमक रही होती है तो मुझे इधर आकर देखना पड़ता है। आप सोचते होंगे ना कि सर इतनी चीज़ के लिए, इतनी चीज़ के लिए इस कोने में क्यों जाते हैं। होता है यार कभी कभी क्या होती है ना, लाइट इतनी तेज़ आंखों में पड़ती है, आपको मेरी आंखें क्या है अभी जा रही हैं धीरे धीरे करके, थोड़ा रोशनी कम हो रही है, तो हमें चश्मा लगवाने की जरूरत पड़ेगी। चलो स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। देखो हमने पूरी इलेवेंथ कंसेप्ट के साथ की है, है ना, बट हमारे पास ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कि नहीं सर कंसेप्ट मत पढ़ाइए, सिर्फ क्वेश्चन करा दीजिए, हमारा काम हो जाएगा, तो हम क्वेश्चंस कराने लग गए हैं, ठीक है ना। पूरी इलेवेंथ कंसेप्ट के साथ हुई है। ये जो ट्वेल्थ है, अब हम ये ट्वेल्थ कर रहे हैं क्वेश्चंस के साथ। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन <clears throat> है, the electric field in a certain region is acting radially outward and given and given by E is equals to A R, E is equals to A R, ठीक है। A charge contained in a sphere of radius A centered at the origin of the uh, origin of the field will be given by. पूछ रहा है a charge contained in a sphere of radius A centered at the origin of the field will be given by, मतलब आपको किसकी वैल्यू निकालनी है, चार्ज की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ओके, हम ये जानते हैं कि integration of E vector dot D S vector E vector plus D A vector कर दूं क्या इसको, डी ए वेक्टर कर दूं, हाँ sir, D A vector is nothing but <coughs> Q enclosed upon epsilon naught.
ठीक है, पक्का। अरे भैया ये वो वाला एरिया है जिसके अंदर चार्ज एनक्लोज्ड रहता है, ठीक है, ओके सर। आपको यहाँ पर ई की वैल्यू दी गई है ए इंटू आर के बराबर, ठीक है ना। और क्या पूछ रहा है, a charge contained in a sphere of radius a। अब देखिए रेडियस ए, तो हमको अगर पूरा एरिया चाहिए है किसका, स्फीयर का, तो वो कितना होगा बताओ मुझे। क्या वो फोर पाई आर स्क्वायर यानी फोर पाई ए स्क्वायर होगा? बिल्कुल होगा सर। अरे होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। ई की वैल्यू आपको दी गई है ए इंटू आर, तो आप इसको बोल सकते हो आर की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू ए है, तो ये हो जाएगा ए इंटू ए, और एरिया कितना हो जाएगा स्फीयर का, four pi A square, four pi <coughs> four pi A square हो जाएगा कि नहीं? बिल्कुल हो जाएगा सर। और ये किसके बराबर होगा, Q enclosed upon epsilon naught के। आपसे क्यू एनक्लोज की वैल्यू पूछ रहा है तो क्यू एनक्लोज की वैल्यू आप निकाल सकते हो। Q enclosed is equal to multiply करो four pi A square, four pi A square A into A, four pi A square A into A into epsilon naught. अच्छा four pi epsilon naught, four pi epsilon naught आगे दिया हुआ है, ठीक है, आगे कर लेते हैं इसको हम। Four pi epsilon naught A into small A का क्यूब, ठीक है ना, तो four pi epsilon naught A into A का क्यूब। वेरी गुड, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार, एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर, एक number. Next, next a conducting sphere, इसमें आपको कोई दिक्कत तो नहीं हुई है ना? हमने यहाँ पर ए I P M T 2015 का क्वेश्चन कर लिया है बहुत आसान तरीके से, ठीक है ना, गॉस लॉ के मदद से। A conducting sphere of radius r is given a charge q, the electric potential and the electric field. अच्छा अभी हमने पोटेंशियल पढ़ा नहीं है तो हम पोटेंशियल की बात नहीं करेंगे, हम पोटेंशियल को हटा देंगे यहाँ से। A conducting sphere of radius r is given a charge q, the electric potential हटा दो, the electric potential नहीं, the electric field है ना, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का चैप्टर आएगा नेक्स्ट, उसमें हम बात करेंगे पोटेंशियल की। Electric field at the centre of the sphere respectively is, बताओ सेंटर ऑफ द स्फीयर के, सेंटर ऑफ द स्फीयर के कंडक्टिंग स्फीयर है और रेडियस आर आपको बोला है कि जो कंडक्टिंग स्फीयर है उसके सेंटर पर फील्ड कितनी होगी, सेंटर पर फील्ड कितनी होगी। आईपीएमटी 2014 का क्वेश्चन है, आंसर है जीरो। ये सीधा फॉर्मूला बेस्ड है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। आप देखोगे आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर अगर आप स्फीयर के सेंटर पर जाओगे तो आपको कितनी मिलेगी, कितनी मिलेगी, जीरो मिलेगी, पक्का हंड्रेड परसेंट जी सर, हंड्रेड परसेंट। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, टू पिथ बॉल्स, अरे बाप रे इतना बड़ा क्वेश्चन, neet 2013 का क्वेश्चन है भाई। Two pith balls carrying equal charges are suspended from a common point by strings of equal length. The equilibrium separation between them is r, r distance है, ठीक है। Now the strings are tightly clamped at the half of the height. पहले h height पर, f, y height पर क्लैम्प थी, अब y by 2 height पर क्या कर दिया, इसको क्लैम्प कर दिया गया है। Now strings are rigidly clamped at half, अच्छा अच्छा अच्छा, और equilibrium separation between the balls now becomes, ठीक है। यार सिंपल सी बात है, पहले तो आप ये समझो कि ये जो बॉल है, देखिए, ठीक है ना, इस पे नीचे की तरफ लगेगा इसका वेट mg, लगेगा कि नहीं लगेगा? बिल्कुल लगेगा। यहाँ पर लग रही है टेंशन टी, तो इसके भी दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट ये होगा, अगर ये एंगल थीटा है, अगर ये एंगल थीटा है, ये एंगल नहीं, मैं ये एंगल थीटा ले लेता हूँ, तो इससे क्या होगा, मैं इसको बोल दूंगा कि ये टी कॉस थीटा है, ये कंपोनेंट, और ये कंपोनेंट हो जाएगा टी साइन थीटा, है ना, ये कंपोनेंट कितना हो जाएगा, टी साइन थीटा। ठीक है भाई। <clears throat> अब क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हो two pith balls carrying equal charges, अगर ये क्यू है, ये क्यू है, तो एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपल, क्या करेंगे, रिपल्शन होगा इनके बीच में, है ना। और यहाँ पर लगेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, तो मैं बोल देता हूँ कि इस पर लगने वाला है क्या, इधर की तरफ इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ठीक है, ओके सर, बिल्कुल सही, ठीक है भाई। तो हम बोल सकते हैं कि T sine theta is equals to M G, सबसे पहले इक्वेशन जो बनेगी T sine theta is equals to M G, okay, पहली इक्वेशन। दूसरी इक्वेशन बनेगी T cos theta is equals to T cos theta is equals to F E, यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ये कितना होगा, K into Q square upon distance कितनी है इनके बीच में, आर, तो आर का स्क्वायर। कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। <clears throat> इसको इक्वेशन नंबर टू जब मैंने बोला, मैंने कहा सबसे पहले तो उसको टेन थीटा बना लो, डिवाइड कर दो इक्वेशन को, तो जैसे मैंने डिवाइड किया टी से टी घटा, ये कितना हो जाएगा tan theta, tan theta is equals to M G upon tan theta is equals to M G upon R square, ये हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा के क्यू का स्क्वायर, ठीक है, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। हमको मतलब है सेपरेशन से, आर से मतलब है, तो आर को मैं इधर रखता हूं, बाकी सारी चीज इधर ले जाता हूं, तो मैं बोलूंगा R square is equals to K Q square, K Q square upon M G, K Q square upon M G, K Q square upon M G, और ये हो जाएगा टेन थीटा, कितना हो जाएगा मल्टीप्लाई में टेन थीटा। तो R square is equals to K Q square upon M G into tan theta. अच्छा एक चीज यहाँ ध्यान से देखो, के की वैल्यू क्या है, कांस्टेंट है, one upon four pi epsilon naught, ठीक है। चार्ज क्या है, कांस्टेंट है, मास कांस्टेंट है, जी की वैल्यू कांस्टेंट है। तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ जो आर स्क्वायर है, हम बोल सकते हैं यहाँ जो आर स्क्वायर है वो और कुछ नहीं है, constant C into tan theta है, है ना। हमको वाई और आर के बीच में रिलेशन निकालना है। अब यहाँ पर आर स्क्वायर टेन थीटा के साथ रिलेशन दिखा रहा है मुझे, और टेन थीटा का रिलेशन मैं वाई के साथ निकाल सकता हूँ। कैसे निकाल सकता हूँ, देखो देखो मुझे ध्यान से सुनना, यह है थीटा, यह है परपेंडिकुलर, यह है बेस। अगर ये पूरी डिस्टेंस are है तो आधी कितनी हो जाएगी, आर बाई टू हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी। अरे आधा आधा डिस्टेंस ये कितना हो जाएगा, आर बाई टू हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बिल्कुल। तो टेन थीटा जो हुआ, क्या वो परपेंडिकुलर अपॉन बेस हुआ, y upon R by two, बिल्कुल हो गया sir, y upon R by two, तो टू ऊपर चला गया। समझे कि नहीं समझे? तो देखो अब आप आर का रिलेशन वाई के साथ निकाल पा रहे हो, ठीक है ना। टेन थीटा की वैल्यू उठाओ, यहां पुट करो, तो R square is equals to, R square is nothing but C into two Y by R, C into two Y by R. अभी आर यहाँ क्यों पड़ा हुआ है खाली, इसको इस वाले आर के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो हम बोल सकते हैं कि R square, R cube is nothing but C Y के बराबर, R square, R cube is nothing but C Y के बराबर। अब इसको आगे बढ़ाते हैं, इसको कॉपी कर लेता हूं मैं, आपको तो पता ही है स्मार्ट बहुत हूं मैं, नोट्स तो मैं ऐसे देता हूं बिल्कुल कि आ, एक नंबर नोट्स, एक नंबर नोट्स, एक नंबर नोट्स। तो जो काम की चीज़ है उसको हम पहले ऊपर लिख लेते हैं। क्या रिलेशन निकाला भाई? रिलेशन निकाला R cube is equal to constant into Y. चलो हटाओ उसको, हटाओ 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 हटाओ, हटाओ, चलो हम बोल सकते हैं y के ऊपर अगर हम बोले तो r is directly proportional to y की पावर वन बाय थ्री, ऐसा बोल सकते हैं क्या? प्रोपोर्शनलिटी साइन लगा दिया मैंने, कांस्टेंट हटा दिया, बोल सकते हैं क्या ऐसा? बिल्कुल बोल सकते हैं सर। अब हुआ क्या है, पहले देखो, पहले कहां पे क्लैंप थी ये दोनों pith balls, y, y height पर क्लैंप थी, देखो दिख रहा है कि नहीं। अब क्या कर दिया है, y by two पर लाकर क्लैंप कर दिया है, तो y की वैल्यू बदलकर क्या हो गई है, y by two हो गई है। तो r की वैल्यू बदलकर क्या हो जाएगी, r डैश। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर। तो r dash is equals to y by two की पावर वन बाय थ्री। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि r upon r dash is equals to y upon y by two की पावर वन बाय थ्री। ये काट दिया, कितना आ गया, टू की पावर वन बाय थ्री, है ना, टू की पावर वन बाय थ्री। इसका मतलब ये है कि आर डैश कितना आ गया, आर डैश आ गया आर अपॉन टू की पावर वन बाय थ्री, टू की पावर वन बाय थ्री, ठीक है ना। तो यहां पर बोल रहा है इक्विलिब्रियम सेपरेशन बताओ कितना हो गया होगा। तो अगर मान लिया हमने इक्विलिब्रियम सेपरेशन अब आर डैश हो गया है, तो आर डैश की वैल्यू किसके बराबर आ रही है, आर अपॉन टू की पावर वन बाय थ्री के बराबर। समझे कि नहीं समझे? कोई ऑप्शन है क्या इसमें, कोई ऑप्शन है क्या? आर अपॉन तो वन है, टू आर है, टू आर है, नहीं ये रूट टू नहीं, ये क्यूब रूट हुआ है, क्यूब रूट होगा। क्या होगा ये, क्यूब रूट होगा भाई। इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो R upon cube root of two, R upon cube root of two. नहीं आई बात समझ में, नहीं आई बात समझ में सर, आ गई ना। हमको इतनी दिक्कत थोड़ी ना, हमको गधा समझते हैं क्या? गधा नहीं समझते हम तुमको। अरे क्या हो गया बेटा, क्यों तुम, हाँ मैं सोचो इसको क्या हो गया, क्यों मेरी बात नहीं मान रही है? बात तो सर वो भी नहीं मानती थी आपकी। अरे यार तुम लोग यार इधर आओ, मैं इधर उधर की बातें मत किया करो। तो आगे आंसर हमारा R upon cube root of two. चलिए तो क्वेश्चन फोर भी आपने क्या कर दिया, ध्वस्त कर दिया। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। An electric dipole of moment P is placed in electric field of intensity E. The dipole require, uh, acquires a position such that the axis of the dipole makes an angle theta with the direction of the field, assuming that the potential energy of the dipole to be zero when theta is equals to 90 degree. The torque and the potential, अरे यार ये तो सीधे सीधे फॉर्मूला पूछ रहा है, टॉर्क और पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला पूछ रहा है। टॉर्क का फॉर्मूला होता है P sine theta, potential energy का होता है माइनस पी कॉस थीटा। तो पहला ही आंसर आपका हो जाएगा। अरे हाँ कि ना, अरे बहुत आसान सा क्वेश्चन था, ये आईपीएमटी 2012 में आपसे पूछा हुआ है। चलिए तो आप देख सकते हैं कि डायपोल के ऊपर बहुत क्वेश्चंस बनते हैं, डायपोल के ऊपर बहुत क्वेश्चंस बनते हैं। तो डायपोल आपको पढ़ना ही पढ़ना है, चाहे वो टॉर्क हो, चाहे डायपोल का फॉर्मूला हो, चाहे वो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला हो, डायपोल आपको अच्छे से पढ़ना है। Next, what is the flux through, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, गॉस लॉ ऑफ फ्लक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। What is the flux through a cube of side A if a point charge of Q is one? अरे यार ये तो हमेशा मतलब जब भी आप, जब भी, भी कभी भी आपको कोई फ्लक्स पढ़ाएगा, चाहे वो मैं पढ़ाऊं चाहे वो कोई और फैकल्टी पढ़ाए, कोई भी अगर आपको फ्लक्स पढ़ाएगा ये क्वेश्चन जरूर कराता है।
सिंगेज में भी आपको जैसे ही फ्लक्स पढ़ाया जाता है, फ्लक्स का दूसरा ही क्वेश्चन सिंगेज में आपको ये दिख जाएगा, ठीक है ना। और ये क्वेश्चन आया हुआ है आईपीएमटी 2012 में, ठीक है ना। तो बोला है कि क्यूब है, क्यूब के साइड पर, क्यूब के साइड पर आपने क्या रखा हुआ है, एक कॉर्नर पर आपने चार्ज रख दिया है। क्यूब के एक कॉर्नर पर आपने क्या रख दिया है, चार्ज रख दिया। ये देखो, मरम पिता पिता जे, मरम पिता पिता ते, मरम पिता दे, मरम पिता पिता ते। चलिए यहाँ पर क्या होगा, अब आपको पता है कि जब आप गॉस लॉ लगाते हो तो जो फ्लक्स आप बताते हो, फ्लक्स जो होता है वो होता है Q enclosed upon epsilon naught, है ना। ये जो Q है ये क्या होना चाहिए, एनक्लोज्ड होना चाहिए गॉसियन सरफेस के अंदर। गॉसियन सरफेस आपको बनाना पड़ेगा और उसमें एनक्लोज्ड होना चाहिए आपका ये चार्ज। तो अगर आपको गॉसियन सरफेस यहाँ बनाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक क्यूब यहाँ लगाना पड़ेगा भाई। ए भाई जरा देख के चलो, आगे ही नहीं पीछे भी, दाएं ही नहीं बाएं भी। तो आप देखोगे एक क्यूब ये, एक क्यूब इसके पीछे, एक क्यूब इसके पीछे के बाजू में, तो नीचे पूरा एक फ्लोर बन जाएगा। अरे समझे कि नहीं समझे, एक क्यूब ये है, एक इसके पीछे, एक पीछे के बाजू में और एक बाजू के सामने। कितने क्यूब आपने और लगाए, इसके साथ एक और, इसके साथ एक पीछे, पीछे के बाजू में, तो तीन क्यूब आपने और लगा दिए, ठीक है ना। लेकिन क्या अभी भी चार्ज एनक्लोज हुआ है, क्या अभी भी ये चार्ज एनक्लोज्ड है, है? गॉसियन सरफेस ने इसको पूरा कवर किया है, क्लोज्ड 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 सरफेस बनाया है क्या? नहीं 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 बनाया। तो क्या करना होगा, आपको ऊपर भी एक दो, पीछे एक दो, चार क्यूब और लगाने पड़ेंगे, तब जाकर ये जो एनक्लोज चार्ज है ये सेंटर में आएगा गॉसियन सरफेस के। अरे समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर समझ गए। क्या समझे कि आप इस चार्ज को गॉसियन सरफेस के अंदर सेंटर में लाना चाह रहे हो, क्योंकि ये क्यूब जो था ये इसके एक कॉर्नर पे आपने चार्ज को रखा हुआ था, और अगर आपको एक सिमेट्री बनानी है, क्या बनानी है, सिमेट्री बनानी है, तो आपने एक एक क्यूब इसके बाजू में रखा, एक इसके पीछे रखा बाजू के, और पीछे के बाजू में क्यूब और रखा। लेकिन अभी भी ये जो चार्ज था वो एनक्लोज नहीं था, कुछ फ्लक्स इसका बाहर यहाँ से भी तो निकल रहा है, बिल्कुल निकल रहा है, तो आपने उसको भी क्या किया, कवर किया, एक क्यूब आगे रखा, ऊपर रखा, ऊपर आगे दो क्यूब रखे, पीछे दो क्यूब रखे, तो कितने क्यूब हो गए टोटल, टोटल कितने क्यूब हो गए? अब आपका चार्ज एनक्लोज हो जाएगा आठ क्यूब के बीच में। अब आपका ये जो चार्ज क्यू है वो आठ क्यूब के बीच में एनक्लोज हो जाएगा और उससे जो फ्लक्स बनेगा वो बनेगा टोटल कितना, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, है ना, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ये जो फ्लक्स आप बता रहे हो ये फ्लक्स थ्रू एट क्यूब है भाई, ये फ्लक्स थ्रू एट क्यूब है, है ना, <coughs> फ्लक्स थ्रू एट क्यूब कितना है, Q upon epsilon naught, Q enclosed upon epsilon naught. लेकिन वो पूछ रहा है what is the flux through a cube, एक क्यूब से कितना फ्लक्स जाएगा भाई? जब टोटल फ्लक्स जा रहा है क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो एक क्यूब से कितना जाएगा बताओ मुझे? आठ क्यूब है, डिवाइड बाय आठ कर दो, है ना, तो फ्लक्स थ्रू ए क्यूब कितना होगा, फ्लक्स थ्रू ए क्यूब होगा Q enclosed upon eight times of epsilon naught, eight times of epsilon naught, ठीक है। चलिए वेरी गुड। देखिए ये कोई ऑप्शन है क्या? हाँ सर ऑप्शन है ना, बी ऑप्शन है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. चलिए eight eight times of epsilon naught.
नोट क्या है, 8 identical cubes are required so that the given charge appears, appears at the centre of the bigger cube. ठीक है, okay sir, very good. <coughs> Next question, A charge Q is enclosed by a Gaussian spherical surface of radius r. If the radius is doubled, then an outward electric flux will be. यहां पर एक स्फीयर बनाया मैंने, रेडियस r है, रेडियस r है, ठीक है ना। चार्ज एनक्लोज कर दिया Q not, तो बताओ कितना फ्लक्स निकलेगा, तो आप बोलोगे Q naught upon epsilon naught. ठीक, मैंने बोला कि अब सुनो, एक बड़ा बड़ा क्यूब ले लो, चार्ज अभी भी सेंटर पे रखा हुआ है, बताओ कितना फ्लक्स निकलेगा। फ्लक्स निकलेगा अभी भी Q naught upon epsilon naught. कहीं रेडियस दिख रही है? रेडियस का टर्म दिखा कहीं? नहीं सर, कोई टर्म नहीं दिखा रेडियस का। तो रेडियस बढ़ाने से कोई चेंज नहीं आएगा, it will remain the same, it will remain the same. Okay, next. An electric dipole moment of P is lying along a uniform electric field E. The work done in rotating the dipole by 90 degree is. An electric dipole of moment P is lying along the uniform electric field. The work done in rotating the dipole by 90 degree. सीधे सीधे आप work done का फॉर्मूला लगाओगे और वो कितना होगा, P E cos theta 1 into cos theta, cos theta 1 minus cos theta 2। ठीक है ना। तो P E, पहले थीटा क्या था, cos 0, फिर क्या हो गया cos 90, है ना, ठीक है, cos 90 हो गया सीधा सीधा 0, cos 0 हो गया 1, तो आंसर कितना आ गया, लो भाई कितना आ गया, simple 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 simple. AIPMT 2006 का क्वेश्चन हमने ध्वस्त किया है। Next question, when air is replaced by a dielectric medium of AIPMT 1999 का क्वेश्चन है। When air is replaced by a dielectric medium of constant K, the maximum force of attraction between two charges separated by a distances, separated by a distances, separated by a distances. यार सिंपल सी बात है कि जब आप अपने मीडियम को चेंज करते हो तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। और वो क्या होता है, फोर्स क्या होता है, वो होता है सर के, के नहीं लिखता मैं, सीधे लिखता हूं Q square upon four pi epsilon naught, है ना, इंटू are का स्क्वायर, ठीक है ना। इसी को आप क्या बोलते हो, K square upon K Q square upon R square, K Q square upon R square, है ना, Q square upon four pi epsilon naught R square. अब आपने मीडियम चेंज कर दिया, अभी बात हो रही थी एयर की, है ना, तो यहाँ पर एप्सिलॉन नॉट था, परमिटिविटी आपने कौन सी रखी है, एयर वाली, वैक्यूम वाली, है ना। और यहाँ पर जैसे ही आपने अपना मीडियम चेंज किया, कोई भी रैंडम मीडियम आप लेकर आए, ठीक, अब लेकर आए तो क्या होगा, यहाँ पर ये फॉर्मूला हो। अच्छा मैंने क्यू स्क्वायर क्यों लिखा है, आप बोलोगे सर अलग अलग चार्ज भी तो हो सकता है, आप वो भी मान सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, उसको आप ऐसे लिख लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। क्यू वन क्यू टू मान लो इसको, यहाँ भी क्या मान लो, क्यू वन क्यू टू मान लो, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा four pi epsilon M into R का स्क्वायर, ठीक है। कोई दिक्कत परेशानी नहीं सर, कोई परेशानी नहीं। एक चीज और आपको पता होगा, ये जो रेशो होता है epsilon M upon epsilon naught, it is nothing but equal to K, है ना। कोई भी कांस्टेंट आप क्या मान लो, के टाइम्स बोला है तो हमने के टाइम्स मान लिया, ठीक है ना। कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं सर, कोई भी दिक्कत हमको नहीं है। चलो इसका रेशो लेकर दिखाओ, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो एयर में है डिवाइड बाय इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो मीडियम में है, मीडियम में है is equals to Q one Q two upon four pi epsilon naught R square into four pi. अच्छा, एप्सिलॉन एम को आप क्या लिख सकते हो, K into epsilon naught R square divide by Q one into Q two. ये काट दिया मैंने, Q one Q two, four pi four pi गया, आर स्क्वायर आर स्क्वायर गया, क्या बचा K epsilon naught upon epsilon naught, epsilon naught epsilon naught गया। तो आप बोल सकते हो कि F E by F E air divide by K is equals to F E medium. तो लो भाई, एफ ई जो एयर में आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स था डिवाइड बाय के टाइम्स हो जाएगा, is equals to जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आपका मीडियम में आ रहा है, वो तो हमको पहले से ही पता था ये होना है, वो तो हमको पहले से ही पता था कि होना है। सबसे ज्यादा जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आपको फील होगा वो एयर वैक्यूम में ही होगा, उससे कम ही होने वाला है किसी पर्टिकुलर मीडियम में, ठीक है। ओके सर, वेरी गुड। तो it decreases by K times. Next question, the formation of a dipole is due to two equal and dissimilar point dissimilar point charges placed at a placed at a short distance, long distance, short distance, long distance. अरे भाई शॉर्ट डिस्टेंस क्या होता है, शॉर्ट डिस्टेंस होना चाहिए इनके बीच में, है ना, ठीक है। नेक्स्ट AIPMT 1990 1999 का क्वेश्चन था, अब आ गया है 1996 का क्वेश्चन। ये क्या है, intensity of an electric field depends on distance r due to a dipole is related as E is directly proportional to 1 upon r 1 upon, यार इसका सिंपल सिंपल फॉर्मूला है, सिंपल फॉर्मूला है, जब आप पढ़ रहे होंगे तो आपने देखा होगा, intensity of electric field, intensity of electric field is nothing but P upon four pi four pi epsilon naught R cube, bracket के अंदर आ जाएगा क्या, three cos square theta plus one plus one plus one plus one bracket के अंदर, ठीक है ना। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो इंटेंसिटी ऑफ electric field है वो क्या हो रहा है, आर क्यूब से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो आंसर आ जाएगा आपका ये। क्लियर है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, कुछ भी नहीं था, फॉर्मूला याद होगा तो आराम से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। There is an electric field in X direction if the work done on moving a charge 0.2 coulomb. अच्छा, यहाँ पर आपको चार्ज दिया हुआ है, वर्क डन पूछ रहा है, चार्ज दिया हुआ है 0.2 coulomb through a distance of, distance आपको कितना दिया हुआ है, 2 metre, along a line making an angle 60 degree, theta आपको दिया हुआ है 60 डिग्री। <clears throat> अच्छा, वर्क डन भी दिया हुआ है आपको 2 जूल का, नहीं 4 जूल का। Then what is the value of E, E की वैल्यू आपसे पूछ रहा है, ठीक है भाई। हमको पता है वर्क डन क्या होता है, वर्क डन और कुछ नहीं होता, वर्क डन होता है एफ डॉट डी, यानी कि एफ डी कॉस थीटा होता है। अब यहाँ पर जो एफ है एक्चुअल में वो कौन सा फोर्स है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, उसको आप कैसे लिख सकते हो, क्यू इंटू ई लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हैं सर। तो डब्ल्यू क्या हो जाएगा, एफ की जगह आपने पुट किया Q E into D into cos theta, समझे कि नहीं समझे? क्यू की वैल्यू आपको गिवन है 0.2 कूलॉम, ठीक है ना। वर्क आपको दिया हुआ है चार जूल, electric field इंटेंसिटी की आपको वैल्यू निकालनी है, electric field कितनी है, और भैया D D D D D D कितना है, दो मीटर है, और थीटा आपको सिक्सटी सिक्सटी डिग्री दिया हुआ है, तो ये कितना हो जाएगा कॉस सिक्सटी, कितना हो जाएगा कॉस सिक्सटी। चलिए वेरी गुड, यहाँ से हमको क्या निकालनी है, हमको वैल्यू निकालनी है वैल्यू ऑफ ई, तो निकाल सकते हैं, आओ <coughs> दो दूनी चार, ठीक है ना, यहाँ पर कॉस सिक्सटी छोड़ देते हैं, तो E is equals to, E is equals to two, two divided by zero point two, zero point two to cos sixty, cos sixty, ठीक है ना। चलिए वेरी गुड, तो E is equals to, हमने पॉइंट हटाया, ऊपर दस मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये हो गया बीस डिवाइड बाय दो, कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू, कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू, यही होती है कि नहीं होती है? हाँ सर। तो ये मैंने टू से ये टू काट दिया, कितना बचा ट्वेंटी, है ना, ट्वेंटी न्यूटन पर कूलॉम। आंसर आ गया ट्वेंटी न्यूटन पर कूलॉम। कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं, पक्का सही काटा है मैंने कि नहीं काटा है? दो से दो दूनी चार काट दिया, दो ऊपर रहेगा, नीचे जीरो पॉइंट टू आ जाएगा और कॉस सिक्सटी आ जाएगा, zero point two cos sixty, point हटाया, दस ऊपर लगाया, कॉस सिक्सटी था, कॉस सिक्सटी को आप वन बाई टू बोल सकते हो, वन बाई टू वन नीचे रहेगा, टू ऊपर घूम के चला जाएगा, तो ये ट्वेंटी इंटू टू था, नीचे ऑलरेडी टू हो गया था, टू से टू काट दिया, ट्वेंटी आ गया, आंसर एकदम सही है। चलिए वेरी गुड, हमने A I P M T nineteen ninety five को क्वेश्चन भी क्या कर दिया है, ध्वस्त कर दिया है। अब नब्बे के, नब्बे का, नब्बे का क्वेश्चन आ गया है, ये तो मेरे क्या बोलते हैं पैदा होने से पहले का क्वेश्चन भी है। A pendulum bob of mass thirty point seven into ten to power minus six K G, इसको अपन थर्टी कर लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, मुझे ऐसा लगता है। इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे तो thirty into ten to power minus six K G से करेंगे तो आंसर हमारा एग्जैक्ट आने लग जाएगा। चलिए <clears throat> क्या बोल रहा है question, thirty into ten to power minus six K G and carrying a charge of this is at rest in a horizontal uniform electric field of this, the tension in the thread of the pendulum is, the tension in the thread of the pendulum is. अच्छा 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 अच्छा, क्या करेंगे भाई, देखो सिंपल सी बात है कि किसी कंडीशन पर आपका पेंडुलम क्या आ गया है, रेस्ट पर आ गया है। मान लीजिए कंडीशन है ये, इस कंडीशन में आपका पेंडुलम क्या आ गया है, रेस्ट पर आ गया है, और यहाँ पर क्या है, फील्ड है। ये देखो फील्ड बना दे रहा हूँ मैं आपके लिए, इतनी प्यारी फील्ड्स हैं, ये क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड्स हैं, ठीक है ना। चलो सिर्फ दिखाने के लिए बनाया मैंने यहाँ पे। अच्छा <coughs> एक चीज समझिएगा, यहाँ पर क्या क्या लग रहा होगा, एक तो इसका वेट लग रहा होगा नीचे की तरफ बॉब पर, और ऊपर की तरफ क्या लगेगा, साइड की तरफ क्या लगेगा, ये मुझे बताइए। देखिए यहाँ पर है टेंशन, ठीक है ना, अगर ये ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा। इसका एक कंपोनेंट आएगा ये टी कॉस थीटा, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? ये तो बहुत बेसिक सी चीज़ है, अब तो आपको ये रट गया होगा। एक कंपोनेंट आएगा टी साइन थीटा, ठीक है ना। चलो टी कॉस थीटा को तो एमजी ने बैलेंस कर लिया, टी साइन थीटा को कौन बैलेंस करेगा? टी कॉस थीटा को एमजी ने बैलेंस कर लिया, टी साइन थीटा को एमजी कौन बैलेंस करेगा? तो टी टी साइन थीटा को बैलेंस करेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। समझ गए कि नहीं समझ गए? हाँ सर समझ गए। हमको निकालना है टी की वैल्यू, हम जानते हैं कि अगर हमारे पास टी कॉस थीटा होता, टी साइन थीटा होता, तो हम इसका रिजल्टेंट निकाल लेते और वही हमारा टी होता है सर। लेकिन अगर आपके पास टी कॉस थीटा होता तो टी ही तो होता वो। बिल्कुल सही बात है। मैं कुल मिलाकर आपको क्या बताना चाह रहा हूँ जरा ये समझना कि इन दोनों कंपोनेंट का रिजल्टेंट ये है, इस कंपोनेंट को ये बैलेंस कर रहा है, इस कंपोनेंट को ये बैलेंस कर रहा है, मतलब इसकी वैल्यू इसके बराबर होगी, इसकी वैल्यू इसके बराबर होगी, हाँ कि ना। तो इन दोनों का रिजल्टेंट निकालने से बेटर अगर मैं ये बोल दूं इन दोनों का रिजल्टेंट जो निकलेगा उसका मैग्नीट्यूड ठीक टेंशन के बराबर होगा, बस डायरेक्शन अपोजिट होगी। समझे कि नहीं समझे? अरे बस खत्म बात। अगर इतना आपने पकड़ लिया है तो बात हो गई एकदम खत्म। तो ये लीजिए भाई, हम इसका रिजल्टेंट निकालने वाले हैं, हम इसका रिजल्टेंट निकालने वाले हैं, ठीक है। आइए चलिए देखते हैं। तो हम बोलेंगे आर, है ना, R is equal to, R is equal to, R का मैग्नीट्यूड निकाल रहे हैं हम, R is equal to under root F E का स्क्वायर प्लस एम जी का स्क्वायर, एफ ई का होल स्क्वायर प्लस एम जी का होल स्क्वायर प्लस एम जी का होल स्क्वायर। समझे कि नहीं समझे? जी सर समझ गए। अच्छा अब हमको निकालना है एफ ई की वैल्यू, एम जी की वैल्यू। चलो एम आपको दिया हुआ है कितना, thirty into ten to power minus six K G, thirty into ten to power minus six K G, okay. And carrying a charge of Q की वैल्यू कितनी आ गई, two into ten to power minus eight coulomb, ठीक है, ओके। electric field की वैल्यू आपको कितनी दे दी गई है, twenty thousand volt per coulomb, okay, volt per metre, sorry sorry volt per metre. अच्छा ठीक है, चलो अब निकालते हैं एफ ई की वैल्यू क्या होगी। एफ ई मतलब सबस्क्रिप्ट में ई है, यह है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, तो हम जानते हैं electrostatic force F E is nothing but Q into E. चलो बहुत बढ़िया, बहुत आसान कर लिया आपने क्वेश्चन, इतना दिमाग में अगर आपके आ गया है तो बहुत आसान हो गया है question. F is equal to Q into E, Q की वैल्यू है two into ten to power minus eight, two into ten to power minus eight into E की वैल्यू है टू इंटू एक दो तीन चार, two into ten to power four का स्क्वायर, भूल मत जाना स्क्वायर लगाना है, है ना, जाने मेरी जाने मन, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे। Thirty into ten to power minus six K G हो गया ये, एम की वैल्यू, जी की वैल्यू कितनी हो गई, टेन हो गई, इसका स्क्वायर हमने फिर से कर दिया। चलो तो R is equals to under root, R is equals to under root, ये कितना हो जाएगा, टेन टू पावर फोर था, ten to power minus eight था, टेन टू पावर माइनस फोर हो जाएगा क्या, बिल्कुल हो जाएगा, ten to power minus four हो जाएगा। तो four into ten to power minus four, four into ten to the power minus four और इसका स्क्वायर हो गया, plus thirty into ten to power minus six. अब आप यहाँ ध्यान से देखो, ये थर्टी है, मतलब ये ten to power minus five हो जाएगा, टेन टू पावर माइनस फाइव से एक टेन और मल्टीप्लाई करूंगा, three into ten to power minus four हो जाएगा, नहीं समझे? अरे देखो थर्टी को मैं लिख सकता हूँ three into ten into ten to power minus six into ten, है ना। तो आप ये देखो इसको क्या बोला जा सकता है, इसको बोला जा सकता है थ्री इंटू, ये टेन टू पावर टू है, ये टेन टू पावर माइनस सिक्स है, तो कितना हो जाएगा three into ten to power minus four हो जाएगा। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर। तो यहाँ लिख रहा हूँ मैं three into ten to the power minus four का स्क्वायर, माइनस फोर का स्क्वायर।
समझ गए? नहीं समझे? अरे समझ गए कि नहीं समझे? M इंटू जी कर दिया हमने। अब आप यहां देखो, ये फोर है, ये थ्री है, आगे छोड़ो जो भी है, ये फोर है, ये थ्री है, मुझे पता है इसका जो रिजल्टेंट आना है वो क्या निकल कर आना है, five into ten to one minus four. पता है मुझे, मुझे पता है थ्री फोर का कॉम्बिनेशन पाइथागोरस जो ट्रिपलेट बनेगा वो पांच ही देगा आपको, पांच ही वैल्यू देने वाला है, ठीक है ना। तो यहां पर आंसर आने वाला है five into ten to power minus four, जो कि ये है, ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? A I P M T eighty eight का क्वेश्चन है। पॉइंट चार्जेस चार क्यू माइनस क्यू एंड चार क्यू, अच्छा, are kept on the x axis at points x is equals to zero. चलो तो x is equals to zero पे प्लस फोर क्यू रखा हुआ है, ठीक है, माइनस क्यू रखा हुआ है x is equals to a पे, x is equals to a पे माइनस क्यू रखा हुआ है, माइनस क्यू रखा हुआ है, ठीक है, and x is equals to two a पे, x is equals to two a पे, x is equals to two a पे क्या रखा हुआ है, x is equals to two a पे रखा हुआ है प्लस फोर क्यू, क्या रखा हुआ है, प्लस फोर क्यू। आप बताओ कि ये स्टेबल इक्विलिब्रियम में है कि नहीं। देखो अभी हो सकता है कि ये इक्विलिब्रियम में हो, इस कंडीशन में हो सकता है ये इक्विलिब्रियम में हो, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि आगे क्या होगा। देखो स्टेबल इक्विलिब्रियम वो इक्विलिब्रियम होता है जिसमें अगर आप पार्टिकल को थोड़ा सा भी इधर उधर हटाओ या डिस्प्लेस करो या धक्का मारो उसकी पोजीशन से, उसको थोड़ा सा हटाओ तो वो अपनी पोजीशन में वापस आ जाता है, ठीक है ना। लेकिन मुझे साफ साफ दिख रहा है <coughs> कि अगर मान लो मैं इस माइनस क्यू को हल्का सा डिस्प्लेस करता हूं, इधर करूं या इधर करूं, अगर मैं इसको इधर करता हूं तो ये चार्ज इसको अपनी तरफ खींच लेगा। आई मेरी बात समझ में? अगर इधर करूंगा तो ये चार्ज अपनी तरफ खींच लेगा। अभी हो सकता है ये स्टेबल कंडीशन में हो, लेकिन स्टेबल कंडीशन तब मानूंगा मैं कि अगर मैं इसको अपनी जगह से खिसका देता हूं तो अपनी अपनी वापस ओरिजिनल पोजीशन को रीगेन कर ले, है ना। लेकिन आप देख सकते हो कि यहां पर ए डिस्टेंस पर है और यहां पर ये टू ए डिस्टेंस पर है। देखो ना, ये ए पर है, ये टू ए पर है, यहां से ए है, यहां से। अभी हो सकता है ये स्टेबल पर हो, लेकिन जैसे ही मैं इसको थोड़ा सा आगे खिसकाऊंगा ये चार्ज इसको अपनी तरफ खींचने लग जाएगा, फिर ये स्टेबल इक्विलिब्रियम पे नहीं रह पाएगा, ये अपनी पोजीशन में वापस नहीं आ पाएगा, ये बात पक्की है, ये चार्ज इसको वापस नहीं खींच पाएगा। अगर मैंने इसको थोड़ा सा इधर किया, ये चार्ज इसको अपनी तरफ खींचने लग जाएगा, या अगर इसको मैं इधर खींच इधर इधर कर देता हूं हल्का सा, तो ये चार्ज इसको अपनी तरफ खींचने लग जाएगा, ये अपनी ओरिजिनल पोजीशन में कभी भी वापस नहीं जा पाएगा। तो ये स्टेबल इक्विलिब्रियम नहीं है, this is not a stable equilibrium, all the charges are in unstable equilibrium, सब इधर उधर भागने लग जाएंगे। स्टेबल इक्विलिब्रियम ये कहीं से भी नहीं रहेगा, मुझे अभी अभी दिखाई, अभी से दिखाई दे रहा है भाई। चलो आगे, If speed of the charge body continuously decreasing then specific charge R, specific charges, specific charge क्या होता है, Q is equals to capital Q by M, और M क्या होता है, M naught, M क्या होता है भैया, M होता है M is equals to M naught upon under root one minus V upon C का होल स्क्वायर।
मतलब जैसे जैसे आप वेलोसिटी बढ़ाते जाते हो, वेलोसिटी के साथ मास भी चेंज होता जा, होता जाता है। आप किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड बढ़ाते जाओगे, स्पीड बढ़ाते आओगे, बढ़ाते आओगे, बढ़ाते आओगे, बढ़ाते आओगे, उसका मास भी क्या करता है, बढ़ता है। ये बात पक्की है। अगर आप v की वैल्यू बढ़ाओगे तो m की वैल्यू भी क्या करेगी, बढ़ेगी, ठीक है ना। यहाँ बोल रहा है speed of the charge body continuously decreasing. Speed क्या कर रहे हो आप, कम कर रहे हो। अगर आप स्पीड कम करोगे तो मास भी क्या, मास भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, है ना। अगर आप स्पीड क्या करोगे, कम करोगे तो मास भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगर मास कम हो जाएगा, अगर मास कम हो जाएगा तो क्यू क्या कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। अगर मास कम हो जाएगा तो मुझे बताओ स्पेसिफिक चार्ज क्या कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। तो आंसर क्या होगा, इंक्रीजेस। आंसर क्या हो जाएगा, इंक्रीजेस। चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A charge Q is placed at the center of a line joining two equal charges. A charge Q is placed at the center of line joining of two equal charges, capital Q. ठीक है ना, लाइन जॉइनिंग बनाते हैं जरा इनकी। <clears throat> ये कैपिटल क्यू चार्ज है, इसकी लाइन जॉइनिंग पे यहाँ पर दूसरा चार्ज रखा हुआ है, दोनों इक्वल चार्ज है, ठीक है। A Q charge is placed at the center of the line joining, ठीक है। क्यू चार्ज को प्लेस कर दिया हमने centre of the line joining पे, ये है हमारा क्यू चार्ज, ठीक है ना। ये डिस्टेंस हो गया एल बाई टू, ठीक है ना। टोटल डिस्टेंस कितना था, एल था, मान लीजिए एल था। The system of the three charges, the system of three charges, the system of three charges will be in equilibrium if Q is equal to, if Q is equal to, अगर ये इक्विलिब्रियम में होंगे तो Q की वैल्यू क्या होनी चाहिए। अच्छा, पहले मैंने माना कि ये जो Q है ये पॉजिटिव चार्ज है। क्या माना मैंने कि ये जो Q है ये पॉजिटिव चार्ज है, ऐसा मैंने माना, ठीक है ना। क्या होगा जरा देखेंगे। अभी तो आप ये समझो कि ये दोनों इक्वल चार्जेस थे, मान लीजिए दोनों इक्वल चार्ज, इनका इनका क्या है भाई, ये दोनों पॉजिटिव है, नेचर भी क्या है दोनों का सेम है, ठीक है ना। तो हमको ये पता है कि इस चार्ज पर ये चार्ज एक रिपल्सिव फोर्स लगाएगा, ठीक है ना, ओके है ना। इस चार्ज पर ये चार्ज एक रिपल्सिव फोर्स लगाएगा, ठीक है, धक्का मार रहे हैं दोनों एक दूसरे चार्ज को, ठीक है। अब ये भी पॉजिटिव आ गया, ये क्या करेगा, ये पॉजिटिव चार्ज इस पर धक्का मारेगा, ये मैं छोटा बना दे रहा हूं, अरे समझे कि नहीं समझे, इसको कलर भी चेंज कर देता हूं उसका मैं, <clears throat> इसका कलर भी चेंज कर देता हूं। यहां पर ये छोट, अरे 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 अरे, ठीक है ना। मैंने क्या बोला, ये बड़ा वाला चार्ज इसको धक्का मारेगा, ये बड़ा वाला चार्ज इसको धक्का मारेगा, साथ ही साथ ये रखा हुआ है सेंटर पे, ये भी पॉजिटिव है तो ये इस पर रिपल्सिव फोर्स लगा देगा, बाहर की तरफ लगा देगा कि नहीं, ये इस पे बाहर की तरफ रिपल्सिव फोर्स लगा देगा, ये इस पे बाहर की तरफ रिपल्सिव फोर्स लगा देगा। मानते हो कि नहीं मानते? हाँ सर। ये ये वाला जो चार्ज है जो सेंटर में रखा हुआ है वो इस पे रिपल्सिव फोर्स लगा देगा बाहर की तरफ, मानते हो कि नहीं मानते? बिल्कुल। लेकिन ये थोड़ा ना चुप बैठेगा, ये भी इस पर क्या लगा देगा, रिपल्सिव फोर्स लगा देगा, ये भी इस पर क्या लगा देगा, रिपल्सिव फोर्स लगा देगा। ये देखो, ये लगा दिया, तो आप देखो ये चार्ज तो इक्विलिब्रियम में जा सकता है, क्योंकि हो सकता है कि ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दे दोनों रिपल्सिव फोर्स, तो हो सकता है ये अपनी जगह ना बदले, ये इक्विलिब्रियम में बैठा रहे, एफ नेट यहाँ पर क्या हो जाए, जीरो हो जाए। बट ये सिस्टम अगर आप देखोगे, सिस्टम को इक्विलिब्रियम में रखना है ना, अरे भाई ये पूरा सिस्टम है, तीनों चार्जेस को मिलाकर एक सिस्टम बन रहा है। हो सकता है सिस्टम का एक इंडिविजुअल पार्टिकल है, ये इंडिविजुअल चार्ज है, ये जो इक्विलिब्रियम में आ सकता है। हो सकता है कंडीशन कि ये दोनों एक दूसरे को फोर्स क्या कर दे, कैंसिल कर दे रिपल्सिव फोर्स। बट आप इधर भी तो देखो, इधर क्या हो रहा है, ये दोनों तो एड ऑन हो जाएंगे ना, दोनों ही रिपल्सिव है, दोनों ही फोर्स क्या है, रिपल्सिव है। और इधर भी क्या हो रहा है, दोनों ही फोर्स क्या है, रिपल्सिव है। तो इन पर तो धक्का लग रहा है ना बाहर की तरफ, ये थोड़ी ना इक्विलिब्रियम में बैठे रहेंगे, तो अपनी जगह जगह अपनी लगातार छोड़ के आगे बढ़ेंगे। आगे क्या बढ़ेंगे, धक्का लगेगा ना। ये देखो ना यार, इन दोनों चार्ज पर लगातार धक्का लग रहा है, है ना, तो ये अपनी पोजीशन पर बैठ ही नहीं सकते, ये अपनी पोजीशन से बाहर की तरफ भाग जाएंगे। ये देखो भाग जाएंगे। लेकिन आप ये देखो, इस पर एक बाहर की तरफ लग रहा है और एक इधर बाहर की तरफ लग रहा है। हो सकता है कि ये फोर्स इसको कैंसिल आउट कर दे तो ये अपनी जगह से ना हिले, हो सकता है। बट हमें पूरे सिस्टम की बात करनी है, है ना। अच्छा, एक मिनट के लिए आप सोचो, फिर से डायग्राम बना देता हूं मैं। एक मिनट के लिए आप सोचो थोड़ा सा इस तरीके से कि ये क्यू चार्ज है, है ना, इसके सामने ये बैठा हुआ है दूसरा Q charge, equal and opposite, opposite नहीं है इक्वल ही है, अपोजिट नहीं है इक्वल ही है। चलो अब मैंने बोला कि सुनो, अब मैं माइनस चार्ज लेकर आता हूं, इसी के नीचे मैंने यहाँ पर एक माइनस क्यू चार्ज रखा, ठीक है ना। इसकी डिस्टेंस अभी भी कितनी है, यहाँ से एल बाय टू है, और टोटल डिस्टेंस कितनी है दोनों चार्जेस के बीच में, एल है। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझे। वही बात कि जो बड़े बड़े वाले चार्ज हैं, ये बड़े वाले चार्ज को ये बड़ा वाला चार्ज बाहर की तरफ धक्का दे देगा, ठीक है। ये बड़ा वाला चार्ज इस बड़े वाले चार्ज को बाहर की तरफ धक्का दे देगा, ठीक है, ओके, हाँ सर, ओके ओके। अब एक चीज समझिए, ये जो छोटू वाला चार्ज है, जो नेगेटिव चार्ज है इस बार, वो इस बड़े वाले चार्ज को जो कि पॉजिटिव है क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा कि रिपल्स करेगा? अट्रैक्ट करेगा। क्या करेगा? अट्रैक्ट करेगा। सिमिलरली ये वाला नेगेटिव चार्ज इस चार्ज को क्या करेगा, अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। करेगा कि नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा। करेगा कि नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा। अच्छा, साथ ही साथ, साथ ही साथ क्या होगा, साथ ही साथ ये होगा कि ये बड़ा वाला चार्ज जो होगा इस वाले चार्ज को अपनी तरफ खींचेगा। खींचेगा कि नहीं खींचेगा? बिल्कुल खींचेगा। ये बड़ा वाला चार्ज इस नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ खींचेगा, बिल्कुल खींचेगा, ठीक है ना। ये बड़ा वाला चार्ज इस चार्ज को अपनी तरफ खींचेगा, बिल्कुल खींचेगा, ठीक है ना। अब आप पूरे सिस्टम को देखिए भाई, यहां पर अपोजिट अब अपोजिट फोर्स लग रहे हैं, यहां भी अपोजिट फोर्स लग रहे हैं, यहां भी अपोजिट फोर्स लग रहे हैं। तो हो सकता है अब ये पूरा सिस्टम किसमें आ जाए, इक्विलिब्रियम में आ जाए। ऊपर तो नहीं आ रहा था भाई, ऊपर तो देखो यहां पर भी रिपल्सिव फोर्स था, ये तो एड ऑन हो जाता, ये भी एड ऑन हो जाता, कैंसिल आउट तो कहीं से नहीं कर पाते। हाँ, बस इस छोटू के चार्ज पर, इस छोटू चार्ज पर लगने वाले फोर्स क्या हो रहे थे, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर सकते थे। यहां पर तो उम्मीद है हमको कि भैया यहां भी ये देखो इक्वल, यहां पर भी देखो आप अपोजिट है, देखो हो सकता है कैंसिल हो जाए, हो सकता है कैंसिल हो जाए, हो सकता है कैंसिल हो जाए। तो मुझे ऐसा लगता है कि इससे ज्यादा चांसेस है इस सिस्टम के इक्विलिब्रियम में आने के। तो आप क्या करो भाई, क्योंकि ये एक सिमेट्रिक सिस्टम है, क्योंकि ये एक सिमेट्रिक सिस्टम है, क्योंकि ये एक सिमेट्रिक सिस्टम है तो हम बोल सकते हैं ध्यान से कि अगर मैं यहां पर लगने वाला अट्रैक्टिव और रिपल्सिव फोर्स बराबर कर दूं, चाहे इधर कर दूं चाहे उधर कर दूं, है ना, क्योंकि मुझे क्यू का, बड़े क्यू और छोटे क्यू में रिलेशन चाहिए ना, मुझे बड़े क्यू और छोटे क्यू में रिलेशन चाहिए। मुझे पता है कि यहां पर जो रिपल्सिव फोर्स लग रहा है वो बड़े क्यू के कारण लग रहा है, उस बड़े क्यू के कारण, और यहां पर जो अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है वो छोटे क्यू के कारण लग रहा है, है ना। तो अगर मैं अट्रैक्टिव फोर्स और रिपल्सिव फोर्स को यहां बराबर कर देता हूं तो मेरे पास क्यू और क्यू के बीच में क्या आ जाएगा, रिलेशन आ जाएगा। समझे कि नहीं समझे? तो मैं क्या कर रहा हूं यहां पर <coughs> अट्रैक्टिव फोर्स, अट्रैक्टिव फोर्स को बराबर कर रहा हूं रिपल्सिव फोर्स के, को बराबर कर रहा हूं रिपल्सिव फोर्स के। समझे कि नहीं समझे? बिल्कुल समझ गए। आ जाओ, तो बताओ अट्रैक्टिव फोर्स कितना होगा। चलो अट्रैक्टिव फोर्स कितना होगा ये मुझे बता दो। तो अट्रैक्टिव फोर्स होगा K capital Q small q, अच्छा स्मॉल क्यू का वो क्या है भाई, साइन है नेगेटिव, अपॉन डिस्टेंस कितना है एल बाई टू का होल स्क्वायर, एल बाई टू का होल स्क्वायर, ठीक है। <clears throat> रिपल्सिव फोर्स किसके किसके कारण लग रहा है, इस कैपिटल क्यू और इस कैपिटल क्यू के कारण, बिल्कुल। तो हम बोलेंगे के इंटू कैपिटल क्यू का स्क्वायर डिवाइडेड बाय डिस्टेंस कितना है एल का स्क्वायर। बहुत बढ़िया, आ जाओ यहां सॉल्व करूं क्या मैं, थोड़ी जगह मिल जाएगी मुझे भी। तो के से ये के कट गया, क्यू से ये क्यू कट गया, कितना बचा minus of Q divide by L का स्क्वायर अपॉन फोर, तो मैं फोर ऊपर लिख देता हूं, is equal to capital Q upon L square. ये एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कट गया, तो हम बोल सकते हैं कि छोटू क्यू की वैल्यू क्या आ रही है, minus of capital Q by four, minus of capital Q by four. बहुत अच्छा क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है ना। आई बात समझ में? जी सर समझ में आ गई। हमने दो केस बनाकर देखे, neet 2013 में क्वेश्चन आया है और ऐसे ही क्वेश्चन मिलता जुलता 1995 में भी आपके सामने आया है। चलिए, the electric field at a distance of three R by two from the centre of a charge, हाँ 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 charge conducting spherical shell, mains 2010 का क्वेश्चन है। Charge conducting spherical shell, charge conducting spherical shell, charge conducting spherical shell के अंदर फील्ड क्या होती है, जीरो होती है। वो पूछ रहा है कि रेडियस are का एक चार्ज कंडक्टिंग स्फेरिकल शेल है, वो पूछ रहा है electric field at a distance R by two, R by two मतलब इनसाइड द स्फेरिकल शेल. आप कहां आ गए, स्फेरिकल शेल के अंदर आ गए हैं। आर की वैल्यू क्या हो गई है, आर की वैल्यू क्या हो गई है, आर की वैल्यू लेस देन आर हो गई है, है ना। तो आपको पता है यहां पर electric field क्या होगी, जीरो होगी। बहुत बढ़िया। Next question, The spherical conductor of radius 10 centimeter has a charge of this, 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 this. What is the magnitude, uh, magnitude of electric field at a point 15 centimeter from the center of sphere? अच्छा, spherical conductor of radius 10 centimeter, R की वैल्यू दी गई है 10 सेंटीमीटर।
Has a charge of Q की वैल्यू दी गई है कितनी, 3.2 point two into ten to the power minus seven. NEET 2020 का क्वेश्चन है। Distributed uniformly, what is the magnitude of electric field at a point 15 centimeter from the center of sphere? अच्छा, स्मॉल आर की वैल्यू आपको दे दी गई है 15 सेंटीमीटर। ओके ओके ओके, चलिए तो निकालते हैं भाई, आंसर क्या होगा इसका, आपको क्या निकालना है, <coughs> electric field. चलिए E is equals to K into Q, हाँ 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 हाँ, K into Q upon R का स्क्वायर, यही होगा क्या? बिल्कुल यही होगा, बिल्कुल सर यही होने वाला है। K की वैल्यू आपको पता है क्या होती है, K की वैल्यू होती है nine into ten to the power nine. क्या होती है K की value? Nine into ten to the power nine. तो जब आपको सारी वैल्यूज पता है तो क्यों ना हम आंसर निकाल लें सीधे पुट करके, तो निकालो ना भाई, किसने रोका है। E is equal to K की value nine into ten to the power nine into charge आपको दिया हुआ है कितना, three point two into ten to the power minus seven coulomb का, डिवाइड बाय are की वैल्यू आपको दी है पंद्रह सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट वन फाइव का whole square, zero point zero two two five, zero point zero two two five, zero एक दो तीन चार, है ना, ठीक है, zero point zero two two five. E की वैल्यू आ जाएगी nine into ten to the power nine into three point two into ten to the power minus seven divide by zero point zero two two five, दो सौ पच्चीस, है ना। इसको आप सॉल्व करेंगे तो लगभग लगभग आपकी ई की वैल्यू आएगी, लगभग लगभग ई की वैल्यू आएगी one point two eight into ten to power five newton per coulomb, one point two eight into ten to power five newton per coulomb. चलिए भाई बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर हमने 18 क्वेश्चन किए और हमने कोशिश की है कि हम जितना भी कवर कर सकते हैं अपने electric electric charges and fields के कंसेप्ट्स को हमने इन क्वेश्चन से क्या कर लिया है, कवर कर लिया है, ठीक है ना। अब ऐसे ही आने वाला है आगे आपका नेक्स्ट क्रैश कोर्स जिसमें हम पढ़ने वाले हैं पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस को। किसको? पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस को थ्रू आर क्वेश्चंस, है ना। कंसेप्ट्स अब आपको पढ़कर आना है, हमने आपका लोड और कम कर दिया है। कंसेप्ट्स अब आपको लेकर आना है, पढ़कर आना है, अपनी कॉपी अपने सामने रखना है, नोट्स अपने सामने रखना है, फॉर्मूला शीट अपने सामने रखना है और क्वेश्चन जैसे अपनी आंखों के सामने आएगा आपको उसको क्या कर देना है, सॉल्व कर लेना है, ठीक है। चलिए इसी के साथ खत्म करते हैं आज के इस लेक्चर को। आपको पता है Magnet Brains की अपनी वेबसाइट है Magnet Brains डॉट कॉम नाम से, Magnet Brains डॉट कॉम नाम से, जहां पर जितना भी कंटेंट हम आपको प्रोवाइड कराते हैं सब फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। यूट्यूब पर भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन इसको हमने ज़्यादा ज़्यादा ऑर्गेनाइज तरीके से ज़्यादा ऑर्गेनाइज तरीके से आपको यहाँ अवेलेबल करा दिया है, ठीक है। आई बात समझ में? जी सर समझ में आ गया है। <clears throat> इसमें हमने आपको जो भी कंटेंट दिया है वो ज़्यादा ऑर्गेनाइज इसलिए है क्योंकि हमने इसको वैसा अरेंज करके रखा हुआ है जैसा हमने वहाँ पर आपको प्रोवाइड किया है। मान लीजिए आपने NEET पे क्लिक किया, आप कहाँ आपने बोला कि भाई हम क्या करें, हम क्या करें, किस पे क्लिक करें, इस पे करें, इस पे करें, इस पे करें। यार भैया जिसके स्टूडेंट हो आप उस पे करो। अगर आप NEET के स्टूडेंट हैं, आप NEET पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए सारा कंटेंट आपके सामने आ जाएगा। मान लीजिए आपको क्रैश कोर्स देखना है तो आपने सीधे वॉच नाउ पे क्लिक किया तो जो जो चीज़ें आपको पढ़ाई गई हैं सब क्रैश कोर्स की यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। आप वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे तो ये ये देखिए हम आपको पढ़ाते हुए यहाँ पर आ जाएंगे।
आपको हमारी आइडियोलॉजी पता है कि हम कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करते हैं। फ्री का मतलब ये नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ किया गया हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। बदले में हम चाहते हैं थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सपोर्ट आपसे, और वो आप हमें कैसे दे सकते हैं? हमारे वीडियोस को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, चैनल का नाम क्या है magnet brains IIT JEE NEET, और शेयर करके, जितना ज़्यादा हो सके चीज़ों को शेयर करके, ठीक है। तो चलिए इसी मैसेज के साथ करते हैं लेक्चर को खत्म, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.